हेलो एवरीवन, study hamare sath यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं देवेंद्र सिंह। इस वीडियो में हम Modren History के QUESTIONS को सॉल्व करेंगे। जो स्टूडेंट ugc net की तैयारी कर रहे हैं या फिर UPSC की तैयारी कर रहे हैं, और ये वीडियो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। QUESTIONS थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर हैं, आप मेरे साथ इन क्वेश्चन को साथ साथ में अटैम्प्ट करिए और नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर मेंशन करना कि आपके कितने QUESTIONS सही हुए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत thank you कहना चाहता हूं कि आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं। मेरे स्टूडेंट इतने अच्छे हैं कि वीडियो को लाइक भी करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब तो करते ही हैं और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करते हैं। Thank you so much. आप इसी प्रकार इस चैनल को प्यार देते रहिए। तो मेरी भी पूरी कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों का बेस्ट ऑफ बेस्ट कंटेंट आपको दूं ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे तरीके से चल पाए। आपको यदि इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम एप्लीकेशन से ले सकते हैं, जिसका लिंक ये सामने है आपके। आप टेलीग्राम पे जाइए और study hamare sath टाइप करिए, या फिर आप मेरा फ़ोन नंबर इसको टाइप करेंगे तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन करके इसका पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था। सबसे पहले आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, बी ऑप्शन ठक्कर बापा ने, सी ऑप्शन ज्योतिबा फूले ने, या डी ऑप्शन है बी आर अंबेडकर जी ने। तो ये तीन नाम तो हमने सुने, महात्मा गांधी, ज्योतिबा फूले और बी आर अंबेडकर जी। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी ठक्कर बापा ने। तो ठक्कर बापा कौन थे? ठक्कर बापा सर्वप्रथम जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग इन्होंने किया था। इनका पूरा नाम था अमृतलाल विठ्ठलदास ठक्कर। अमृतलाल विठ्ठलदास ठक्कर, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, 1922 में बॉम्बे में एक संस्था की स्थापना की थी। तो उस संस्था का नाम था मील सेवा मंडल, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था। यहाँ होएगा ऑप्शन बी इसका right option, Thakkar Bapa. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? सही सुमेलित का मतलब यहाँ पर तीन गलत हैं, एक सही होगा। तो हमने देखना है इनमें से कौन सा सही है। ऑप्शन ए है बक्सर का युद्ध मीर जाफर विरुद्ध क्लाइव। यहाँ पर ये मीर जाफर विरुद्ध क्लाइव, क्लाइव तो देखिए, तो सबसे पहले बक्सर के युद्ध के बारे में बात करते हैं। ये हुआ था 1764 में। तो ये हुआ था मीर कासिम, मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में इस ये युद्ध हुआ था। और ईस्ट इंडिया कंपनी के तरफ से लड़ने वाले थे ये क्लाइव नहीं थे, उनका नाम था हेक्टर मुनरो, राइट। तो ये हो गया ऑप्शन बी यहाँ पर गलत। वांडीवाश का युद्ध, वांडीवाश का युद्ध हुआ था 1760 में। तो ये हुआ था फ्रांसीसी और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। यहाँ पर ये बी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है। आगे आता है जलियांवाला बाग। जलियांवाला बाग का युद्ध डलहौजी विरुद्ध, ये तो बिल्कुल गलत है क्योंकि ये हुआ था 1919 में जनरल ओडवायर। ओडवायर ने इस वहाँ पर निहत्थे लोगों के ऊपर अपनी कायरता दिखाई थी। आप लोगों को पता ही होगा, आपने हिस्ट्री में जलियांवाला बाग का हत्याकांड सुना ही होगा। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल गलत हो जाता है। और खेड़ा का युद्ध, ऑप्शन डी है खेड़ा का युद्ध, ये हुआ था 1707 में। ये ये उत्तराधिकार के लिए हुआ युद्ध था, ठीक है। ये हुआ था ताराबाई और शाहू के बीच में ये युद्ध हुआ था, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका राइट ऑप्शन, क्योंकि उन्होंने सही समेलित पूछा है। थर्ड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए हुए मानचित्र की जांच कीजिए। ये वाला हमें चित्र दे रखा है, ये हमारे प्यारा भारत है, इसका मैप दे रखा है। तो इस मैप को थोड़ा समझते हैं। इसमें से एक, दो और तीन, चार नंबर पर अंकित स्थान क्रमशः शक्ति केंद्र थे। ये सारी की सारी जो शक्तियाँ थी, सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोंसले, ये कहाँ कहाँ पर उस समय रहते थे, इसके बारे में हमने इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। जैसे एक पे एक पे कौन है, दो पे, तीन पे और चार पे। यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ। ये ये रहा मैप, यहाँ बनाते हैं। ये मैप है महाराष्ट्र का, ये वाला एरिया बनता है महाराष्ट्र और ये एरिया बन जाता है गुजरात, ठीक है। और ये वाला तीसरा मैप बनता है यहाँ पर मध्य प्रदेश का। तो देखिए एग्जामिनर ने कितने अच्छे तरीके से इसको बनाया है। फर्स्ट एक नंबर पर आते हैं सिंधिया, ठीक है, सिंधिया। ये जो सिंधिया लोग थे इनकी राजधानी थी ग्वालियर, ठीक है, ग्वालियर, ठीक है, ये याद कर लेना। ये पड़ता है महाराष्ट्र में। और चार नंबर पे आते थे जो भोंसले, ठीक है, ये भोंसले लोग यहाँ पर रहते थे चार नंबर पर। इनकी जो राजधानी थी भोंसलों की ये थी नागपुर, ठीक है, नागपुर। तो ये भी महाराष्ट्र में पड़ते थे, ठीक है, एक और चार नंबर, ठीक। आगे आता है ऑप्शन तीन। ऑप्शन तीन में रहते थे गायकवाड़, ठीक है, गायकवाड़ ये है गुजरात में। तो इनकी जो गायकवाड़ थे बड़ौदा एरिया के आसपास रहते थे, इनकी वहाँ पर राजधानी थी बड़ौदा में, तो वहाँ पर इनका एरिया पड़ता था। और आगे रह जाता है मध्य प्रदेश में, ये है मध्य प्रदेश एरिया में रहते थे होलकर्स, ठीक है, होलकर्स। इनकी राजधानी जो थी होलकर्स की ये पड़ती थी इंदौर, ठीक है। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन होना चाहिए। पहले नंबर पे आते हैं सिंधिया, दो पे आते हैं होलकर्स, तीन पे आते हैं गायकवाड़ और चार पे आते हैं भोंसले। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मोडी लिपि का प्रयोग किनके लेखों में किया जाता था? हमने बहुत सारी लिपि लिपियों के बारे में सुन रखा है। ये मोडी लिपि कौन सी है? ये नई है। वोडियारों के, जमोरियनों के या होयसलों के या फिर मराठों के। तो जो मोडी लिपि का सबसे ज़्यादा प्रयोग होता था ये होता था मराठों के लेखों में, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। ना, हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया हुआ था?
ऑप्शन ए है पुर्तगालियों ने, बी है फ्रांस वासियों ने, सी डेनमार्क वासियों ने या डी ऑप्शन अंग्रेज़ों ने। तो हुगली में सबसे पहले लूटपाट का अड्डा बनाया था ऑप्शन ए पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने उस समय अपनी बस्तियां स्थापित कर दी थी समुद्री तट के आसपास, तो वहाँ पर उन्होंने लूटपाट काफ़ी बढ़ा दी थी। तो उनका जो गवर्नर था उसका नाम था नीनो डी कुन्हा, ठीक है। वही उस समय जब इन्होंने अपनी बस्तियां स्टैब्लिश की थी उस समय इनका गवर्नर नीनो डी कुन्हा था। तो उसके बाद जब मुग़ल सम्राट शाहजहाँ, उस शाहजहाँ का काल चल रहा था उस समय, शाहजहाँ का समय काल था, ये लगभग 1632 की बात है। जब शाहजहाँ को इनके बारे में पता चला तो शाहजहाँ ने कासिम खां को भेजा था, ठीक है। तो इनकी जो बढ़ती हुई लूटपाट थी उसको रोका, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए पुर्तगाली। सिक्स क्वेश्चन है, सन 1964 में निर्मित अंतरिम सरकार के कार्यपालिक परिषद के उपसभापति कौन थे? ठीक है, ऑप्शन ए है Jawaharlal Nehru, B option doctor S Radhakrishnan, C option है सी राजगोपालाचारी या डी ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जो 1946 में गवर्नमेंट बनी थी उस समय जो उस सरकार के कार्यपालिक परिषद के उपसभापति कौन थे? ये थे ऑप्शन ए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। तो इसमें और भी बाकी जो नेता थे उनके बारे में अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को थोड़ा सा पता होना चाहिए। जो सी राजगोपालाचारी जी थे इनको दिया गया था उन्होंने शिक्षा विभाग। उसके बाद आते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो राजेंद्र प्रसाद के पास पास था खाद्य और कृषि विभाग। और इम्पोर्टेंट जो थे उस समय की सरकार में, एक तो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको गृह मंत्री गृह मंत्रालय दे रखा था, होम मिनिस्ट्री थी इनके पास। तो आपको पता होगा यदि ये मिनिस्टर उस समय ना होते तो काफ़ी ज़्यादा रियासतें थी जो उनको इकट्ठा करना बहुत बड़ा काम था जो उस समय के गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, बलदेव सिंह जी थे, ये उस समय की सरकार में इनको डिफेंस मिनिस्टर का ओहदा दे रखा था, ठीक है। एक अरुणा आसिफ अली थे जो रेल डिपार्टमेंट उनके पास था। तो एक बहुत इम्पॉर्टेंट मंत्रालय था फाइनेंस मिनिस्टर, ये किसके पास था उस समय? ये थे लियाकत अली, ठीक है। ये याद कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार मिलान में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका, जवाहरलाल नेहरू जी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ क्वेश्चन के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना है, जो नहीं है उसको जरूर फोकस रखना है। इसको आप जब भी क्वेश्चन आए तो अंडरलाइन जरूर कर लेना ताकि गलती होने के चांसेस कम हो जाएं। तो यहाँ पर जो सही सुमेलित नहीं है हमने वो बताना है। जो जमनालाल बजाज थे वर्धा सत्याग्रह आश्रम के साथ जुड़े हुए थे, ये बिल्कुल सही है। दादा भाई नौरोजी बॉम्बे एसोसिएशन के साथ जुड़े हुए थे, इन्होंने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और आगे आता है लाला लाजपत राय, लाहौर राष्ट्रीय विद्यालय, ये बिल्कुल इनके साथ एसोसिएट थे। ये जो बाल गंगाधर तिलक सत्यशोधक सभा, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ये जो सत्यशोधक सभा थी इसको स्टैब्लिश किया था ज्योतिबा फूले ने, तो ये याद कर लेना। और जो बाल गंगाधर तिलक थे का काफ़ी बड़ा रोल था।
ये एक गणपति उत्सव हुआ था उस समय, उसके साथ ये एसोसिएटेड थे और इन्होंने एक होम रूल की शुरुआत की थी, ठीक है। एनी बेसेंट के साथ मिलकर होम रूल की शुरुआत इन्होंने की थी बाल गंगाधर तिलक जी ने। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट ऑप्शन, राइट ऑप्शन क्योंकि ये सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया था। ऑप्शन ए है सेवाग्राम से, बी ऑप्शन दांडी से, सी ऑप्शन है साबरमती से या डी ऑप्शन है वर्धा से। तो महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को शुरू किया था। कहाँ से? 12 मार्च 1930 को शुरू किया था साबरमती से और गए कहाँ थे? डांडी तक। तो डांडी में पहुँचे थे 6 अप्रैल को, 6 अप्रैल 1930 को, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती का स्थान था। ऑप्शन ए है बम्बई कर्नाटक में, बी ऑप्शन पंजाब में, सी ऑप्शन पूर्वी बंगाल में या डी ऑप्शन है मद्रास प्रेसिडेंसी में। तो स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी मैक्सिमम जो जितने भी क्रांतिकारी गतिविधियां हुई हैं वो ज़्यादा करके हुई हैं सारी पूर्वी वेस्ट बंगाल से, क्योंकि बंगाल में शुरुआत होती थी, बाद में पूरे भारत में वो सारी की सारी क्रांतिकारी जो गतिविधियां थी वो फैल जाती थी। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, पूर्वी बंगाल में। तो ये पूर्वी बंगाल में 1908 ईस्वी में बर्रा डकैती हुई थी, इसको लीड किया था पुलिन दास ने, ठीक है। तो ये जो पुलिन दास थे, ये वहाँ पर एक संस्था थी अनुशीलन कमेटी की, उसके ये यंगेस्ट थे पुलिन दास, उन्होंने इसको लीड किया था। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका आंसर। टेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम क्या है? ऑप्शन एक है लखनऊ समझौता, दो ऑप्शन है द्वैत शासन का परिवर्तन, तीन ऑप्शन है रॉयलट अधिनियम या चार ऑप्शन है बंग भंग आंदोलन। तो सबसे पहले जो लखनऊ समझौता हुआ था ये 1916 में हुआ था। जो लखनऊ समझौता उस समय मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में हुआ था, ठीक है। तो द्वैत शासन का परिवर्तन हुआ था दिसंबर 1919 में, तो उस समय मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार एक्ट लागू हुआ था, राइट। तो थर्ड ऑप्शन है रॉयलट एक्ट, ये हुआ था 8 मार्च 1919 को, ठीक है। तो आगे आता है बंग भंग आंदोलन, ये हुआ था 16 अक्टूबर 1905 में, उस समय लॉर्ड कर्जन का टाइम चल रहा था। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन बन जाएगा ऑप्शन बी 4 1 3 और 2, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन एम एन राय की उत्प्रवासी साम्यवादी पत्रिका थी? ऑप्शन ए है Kisan Sabha, B option the worker, C option Vanguard, D option है अनुशीलन। तो जो एम एन रॉय थे ये उत्प्रवासी साम्यवादी जो संस्थापक थे उसके, ठीक है, इन्होंने जर्मनी से एक पत्रिका लिखी थी जिसका नाम था बैगार्ड, ये है ऑप्शन सी में। कांग्रेस दल की उग्र शाखा ने, जिनके एक प्रमुख नेता जवाहरलाल नेहरू थे, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग ये वाली इसकी स्थापना की थी उन्होंने। वह लीग, लीग किसके विरोध में स्थापित हुई थी? ऑप्शन ए है गांधी इरविन समझौता, बी ऑप्शन है होम रूल आंदोलन, सी ऑप्शन है नेहरू रिपोर्ट या फिर डी मॉन्टफोर्ड सुधार। तो जो कांग्रेस दल की उग्र शाखा थे उनके जो प्रमुख नेता थे जवाहरलाल नेहरू और उनके साथ एक और थे जिनका नाम था सुभाष चंद्र बोस जी। उन्होंने 1928 में नेहरू रिपोर्ट के अगेंस्ट में, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। उनका कहना था कि जो देश है इसमें स्वराज तथा समाजवादी ढांचा लागू होना चाहिए, इसकी मांग कर रहे थे। तो इस प्रकार उन्होंने इस रिपोर्ट का विरोध किया था। यहाँ पर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। थर्टीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा 19वीं सदी के उत्तरार्ध में लिखा हुआ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक उपन्यास है? ऑप्शन ए है रसद गुफ्तार, बी ऑप्शन है दुर्गेश नंदिनी, सी ऑप्शन है महारत या डी है निबंधमाला। तो दुर्गेश नंदिनी एक ऐतिहासिक उपन्यास है जो उड़ीसा युद्ध की पृष्ठभूमि पर लिखी गई थी। ठीक है, यह उपन्यास 19वीं सदी के उत्तरार्ध में बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। ये वाला याद रख लेना, दुर्गेश नंदिनी बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। ये उड़ीसा युद्ध की पृष्ठभूमि के ऊपर लिखा हुआ उपन्यास था। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर। भारतीय शिक्षा के निम्नलिखित युगांतरकारी चरणों पर ध्यान दीजिए। एक ऑप्शन है हिंदू कॉलेज कलकत्ता, दो ऑप्शन कलकत्ता विश्वविद्यालय, तीन ऑप्शन है एडम की रिपोर्ट, चौथा ऑप्शन है वुड का डिस्पैच। तो इनको हमने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। तो सबसे पहले हिंदू कॉलेज की स्थापना जो की थी ये राजा राममोहन राय और डेविड हेयर ने मिलकर की थी 1817 ईस्वी में। तो 1858 में इसकी स्थापना हुई थी कलकत्ता विश्वविद्यालय की। तो आगे आता है एडम की रिपोर्ट, ये विलियम बेंटिंक के काल में 1835 ईस्वी में लागू हुई थी। ठीक है, तो शिक्षा पर दी गई ये वाली रिपोर्ट थी। तो वुड का डिस्पैच, जिसे हम भारतीय शिक्षा प्रणाली का मैग्ना कार्टा भी कहते हैं, तो इस ये लागू हुआ था अठारह सौ चौरंजा ईस्वी में, 1854 में। ठीक है, तो इस प्रकार इसका ऑप्शन बन जाना चाहिए एक, तीन, चार और दो, यहाँ पर ऑप्शन ए में है, ए इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ कर दी थी? तो चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है क्लाइव, बी ऑप्शन है डुप्ले, सी ऑप्शन में है अल्बुकर्क या डी ऑप्शन है वॉन हेस्टिंग्स। सो जो सबसे ज़्यादा व्यक्ति जो यूरोपियन व्यक्ति था जिसने अपना जो कहते हैं ना कि पूरा एरिया बढ़ाने की कोशिश की थी, जिसने ये पॉलिसीज लेके आए थे, वो थे डुप्ले। यही एक इंसान थे जिन्होंने भारतीय जो राजा थे उनकी जो अपनी आपस में झगड़े थे उनमें उसने इंटरवीन करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। सिक्सटीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित विज्ञापन, ये एक विज्ञापन the marvels of the century, the wonder of the world, living photographic pictures in the life sized reproductions by Messrs Lumiere Brothers, cinematography से few exhibitions will be given at Watson's hotel tonight. अगस्त के टाइम ऑफ इंडिया में छपा था ये विज्ञापन। तो हमने यह बताना है कि कौन से सन में छपा था। ऑप्शन ए है 1931 में, बी है उन्नीस सौ उनतीस में, सी ऑप्शन 1921 में और या डी ऑप्शन है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। तो ये वाला जो विज्ञापन था ये छपा था अगस्त टाइम ऑफ इंडिया, एक न्यूज़पेपर है, ये छपा था 1896 में। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। उसका प्रधान संबल प्रिंसिपल फोर्ट था सामाजिक और धार्मिक सुधार। उसने सामाजिक बुराइयों के निराकरण के लिए विधान निर्माण का सहारा लिया और बाल विवाह, पर्दा प्रथा तथा उन्मूलन के लिए अविराम परिश्रम किया। तो सामाजिक समस्याओं पर राष्ट्रीय स्तर पर विचार विमर्श के प्रोत्साहित करने हेतु उसने भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसके अधिवेशन बहुत वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ होते रहे। इस उदाहरण में संकेतित व्यक्ति कौन है भाई? ऑप्शन ए है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बी है बहराम जी मालाबारी, सी ऑप्शन है महादेव गोविंद रानाडे या डी ऑप्शन है बी आर अंबेडकर। तो ये वाले जितने भी काम थे ये किए थे ऑप्शन सी महादेव गोविंद रानाडे ने, ठीक है। तो कहते हैं कि महादेव गोविंद रानाडे जो एक बहुत बड़े समाज सुधारक थे, तो ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते, ठीक है, ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। तो इन्होंने उस समय बहुत सारी बुराइयां थी, जैसे बाल विवाह, पर्दा प्रथा, बहु विवाह, जाति प्रथा, बहुत घोर उसका विरोध किया था इन्होंने। तो स्त्रियों की शिक्षा के लिए और विधवा शिक्षाओं को प्रोत्साहित किया था इसने। तो इन्होंने एक दो तीन काम बहुत बड़े बड़े किए थे। एक तो 1884 में, 1884 में एक संस्था की स्थापना की थी जिसका नाम था द दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी, ये की थी 1884 में, ठीक है। और दूसरा इन्होंने 1891 में एक और संस्था की स्थापना की थी जिसका, जिसका काम था विधवाओं के पुनर्विवाह के लिए, विडो मैरिज एसोसिएशन। ये दो काम इन्होंने किए थे। इनके बारे में अक्सर कहा जाता है बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे ये। इन्होंने एक, इनको महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है, ठीक है। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि महाराष्ट्र के सुकरात किसे कहा जाता है, चार ऑप्शन दे देंगे। तो महादेव गोविंद रानाडे जी को ही महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे सूचियों को दिए हुए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। जहाँ सूची एक में हमें स्टेटमेंट है उन्हें सूची दो के साथ हमने मिलाना है। तो ए स्टेटमेंट कहती है बंगाल में फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी का गवर्नर जनरल, जिसे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अधीन आता था। तो यहाँ पर सूची दो में हम देखते हैं यह है चार्ल्स कॉर्नवालिस। तो कॉर्नवालिस का दूसरा अर्ल और पहला मरकवरा ये था। ऑप्शन ए जो है तीन के साथ इसका मिलान हो जाएगा। तो भारत ऑप्शन बी है भारत का गवर्नर जनरल चार्टर्ड एक्ट 1833 के अधीन जो आते थे, ये आते थे जेम्स एंड्रयू ब्राउन, ये वह डलहौजी का अर्ल मरकरा, या बी ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन दो के साथ इसका मिलान। तो सी ऑप्शन है भारत का गवर्नर जनरल और वायसराय इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के अधीन जो आते थे, ये आते थे ऑप्शन चार के साथ गिलबर्ट जॉन एलियट मरे और मिंटो का अर्ल, यहाँ पर सी का चार के साथ मिलान हो जाएगा।
और गवर्नर जनरल और स्मार्ट प्रतिनिधि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1835, ये तो लुइस माउंटबेटन, ये वाला ऑप्शन पाँच के साथ आ जाता है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन, यहाँ पर है तीन दो और चार, ये है प्रिंटिंग में मिस्टेक है, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है और कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार श्रीरंगपट्टनम, शिव सुंदरम और श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है? तो काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है। तो ये वाला काम करती है कावेरी नदी, ठीक है, यहाँ पर है ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है, बहुत सारे स्टूडेंट को पता ही होगा इसका। ऑप्शन ए है सी राजगोपालाचारी, बी ऑप्शन है आचार्य कृपलानी, या सी ऑप्शन है महात्मा गांधी, डी ऑप्शन जयप्रकाश नारायण। तो ये आसान क्वेश्चन है, ये दिया था महात्मा गांधी जी ने सुझाव। महात्मा गांधी जी चाहते थे कि जो हमारा आज़ादी का मिशन है वो तो कंप्लीट हो गया, तो अब ये जो राष्ट्रीय कांग्रेस है इसको समाप्त कर देना चाहिए। तो यहाँ पर है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। असहयोग आंदोलन के फलस्वरूप ऑप्शन एक है कांग्रेस सर्वप्रथम जन आंदोलन बनी, दो में है हिंदू मुस्लिम एकता में वृद्धि हुई, तीन ऑप्शन है जनता के मन में ब्रिटिश शक्ति का भय हट गया, और चार में ब्रिटेन की सरकार भारतीयों को राजनीतिक रियायतें देने को राजी होगी। तो एक्चुअली क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन जो 1920 में शुरू हुए थे, उसके फलस्वरूप क्या मतलब चेंजेस क्या आए थे, हमने ये वाला देना है, कोड नीचे दे रखे हैं। तो कांग्रेस सर्वप्रथम जन आंदोलन बनी, ये तो नहीं था। और हिंदू मुस्लिम एकता में वृद्धि हुई थी क्योंकि उस समय खिलाफत आंदोलन भी साथ साथ चल रहा था और हिंदू मुस्लिम आंदोलन में एकता बिल्कुल देखने को मिलती है, और जनता के मन में ब्रिटिश शक्ति का भय हट गया था, ये भी बिल्कुल सही है। ब्रिटेन की सरकार भारतीयों को राजनीतिक रियायतें देने को राजी हो गई थी, ये उस समय कहाँ हुआ था ये, तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन सही है, दो और तीन, दो और तीन है यहाँ पर बी में, बी इसका राइट आंसर है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करें। सूची एक और सूची दो को हमने आपस में मिलाना है। ऑप्शन एक में अठारह सौ तिरासी ईस्वी, बी में है उन्नीस सौ छः, सी में उन्नीस सौ सत्ताईस, डी में उन्नीस सौ बत्तीस, और एक है उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुआ था ढाका का मुस्लिम लीग के साथ स्थापना। छः जो ऑप्शन बी है ये हो जाएगा ऑप्शन तीन के साथ इसका मिलान। तो यहाँ पर देखते हैं ऑप्शंस में देखते हैं इसको पहले कहाँ पर है। ऑप्शन डी बी का तीन आता है यहाँ पर, ए और सी में, यहाँ पर बी और डी दोनों एलिमिनेट हो जाएंगे यदि हम ऐसे एलिमिनेट मेथड के साथ हम इसको करें। तो यदि यहाँ पर बी का तीन है तो ये तो हमें पता चल गया बी और यहाँ पर ए और सी में दोनों में है, और ए में दोनों चार हैं, तो ये यदि हमें नहीं भी पता ए का हम सीधा चार लगा सकते हैं। कलकत्ता का राष्ट्रीय सम्मेलन का प्रथम अधिवेशन हुआ था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। आगे रह जाते हैं ऑप्शन सी और डी, इन दोनों को हमने मिलाना है उन्नीस सौ सत्ताईस और उन्नीस सौ बत्तीस में।
तो 1927 में हुआ था अखिल भारतीय देसी राज्यों का परिषद की ये स्थापना हुई थी 1927 ईस्वी में। तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पर राइट ऑप्शन, और डी का हो जाएगा हॉट हॉल ऑफ सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा। यहाँ पर है ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर। सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक और सूची दो में जो नाम दे रखे हमने उनको मिलाना है। अभिनव भारत समाज, बी ऑप्शन है अनुशीलन समिति, सी ऑप्शन है गदर पार्टी या डी ऑप्शन है स्वराज पार्टी। तो सबसे पहले अभिनव भारत की जो स्थापना थी ये वी डी सावरकर जी ने की थी 1904 ईस्वी में। तो अनुशीलन समिति 1907 ईस्वी में अरविंदो घोष इन्होंने की थी इसकी स्थापना। यहाँ पर हो जाएगा दो का बी का एक के साथ मिलान। और गदर पार्टी ये 1913 लाला हरदयाल, ठीक है, के द्वारा स्थापित की गई थी। और स्वराज पार्टी आगे सी आर दास जी के द्वारा स्थापित की गई थी 1923 ईस्वी में, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन होना चाहिए इसका राइट ऑप्शन डी, चार एक दो और तीन, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। कैबिनेट मिशन योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? यहाँ पर नहीं के ऊपर फिर से ध्यान देना है। ऑप्शन ए है प्रांतीय समूहीकरण, बी ऑप्शन है भारतीय सदस्यों वाला अंतरिम मंत्रिमंडल, या सी है पाकिस्तान की स्वीकृति, या डी ऑप्शन है संविधान निर्माण का अधिकार। तो कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव में अलग स्वतंत्र भारत की जो मांग थी उसको खारिज कर दिया था, ठीक है। यहाँ पर जो जो नहीं सम्मिलित नहीं है वो हमने बताना है। यहाँ पाकिस्तान की स्वीकृति जो है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू के विषय में निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। एक है वे उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में कांग्रेस दल के अध्यक्ष थे। दो ऑप्शन है उन्होंने संविधान सभा की अध्यक्षता की। तीन है भारत की स्वतंत्रता से पूर्व उन्होंने संयुक्त प्रांत में प्रथम कांग्रेस मंत्रिमंडल बनाया था। तो काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से करना होगा। वे उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में कांग्रेस दल के अध्यक्ष नहीं थे। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस दल के अध्यक्ष जो थे वो थे जेपी कृपलानी, ठीक है, तो ये तो गलत है। और उन्होंने संविधान सभा की अध्यक्षता की थी। देखिए जो उन्नीस सौ सैंतालीस में जो संविधान सभा बनी थी उसकी उसकी जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये भी गलत है, ठीक है। और भारत की स्वतंत्रता से पूर्व उन्होंने संयुक्त प्रांत में प्रथम कांग्रेस मंत्रिमंडल बनाया था, तो ये ऑप्शन भी गलत है, क्योंकि जो प्रथम कांग्रेस मंत्रिमंडल बनाया था वो जे बी पंत उसका जो लीड कर रहे थे उनका नाम था जे बी पंत, ठीक है। तो ये भी गलत हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका कोई भी सही नहीं है। सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करें। सूची एक और सूची दो में जो सूची एक में हमें नाम दे रखे हैं और दो में उन्होंने जो बुक्स लिखी थी वो रचनाएं हैं उनकी, तो इनको हमने मिलाना है। सबसे पहले देखते हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने लिखा था a nation in make in India, ये वाला ये वाला ए का चार ऑप्शन हो जाएगा यहाँ सही। और महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था द हिंद स्वराज, ठीक है, बी का एक के साथ मिलान हो जाएगा। और सुभाष चंद्र बोस ने लिखी थी द इंडियन स्ट्रगल, सी का दो के साथ। और लाला लाजपत राय ऑटोग्राफिक्स राइटिंग्स, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन तीन के साथ डी का मिलान। तो यह है कूट सी में चार एक दो और तीन, यहाँ पर सी ऑप्शन इसका आंसर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस समाजवादी दल का प्रमुख नेता था? ऑप्शन ए है M N Roy, B option है गणेश चंद्र विद्यार्थी, सी ऑप्शन है पट्टम ताणु पिल्ले या डी है आचार्य नरेंद्र देव। तो 1934 में कांग्रेस समाजवादी दल का जो गठन हुआ था, सबसे पहले उसमें जो जो मेन लीडर थे उनके वो थे एक तो जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव और बासवान सिंह, ठीक है, ये और जोगेंद्र शुक्ला, ये भी इनके साथ कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना इन्होंने मिलके की थी, ठीक है। तो इनके जो मेन लीडर थे वो थे आचार्य नरेंद्र देव, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, 1930 और 32 की ईस्वी की अवधि में भारत और ब्रिटेन के राजनेताओं की लंदन में हुई बैठकों का प्रायः प्रथम, द्वितीय और तृतीय गोलमेल सम्मेलन के रूप में उल्लेख किया जाता है। उनका उसी रूप में उल्लेख गलत होगा क्योंकि ऑप्शन ए है इनमें से दो में से राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था, बिल्कुल है ये तीन हुए थे उसमें से दो में भाग नहीं लिया था, एक में लिया था जो सेकंड वाला था उसमें महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस की तरफ से जाके वहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। ऑप्शन बी है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़कर जिन भारतीय दलों ने भाग लिया था उन्होंने पूरे भारत का नहीं वर्गीय हितों का प्रतिनिधित्व किया था, ये बिल्कुल सही है। और सी ऑप्शन है ब्रिटेन की लेबर पार्टी सम्मेलन के बीच में से हट गई थी और सम्मेलन की कार्यवाही पक्षतापूर्ण हो गई थी, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और डी ऑप्शन है ये तीन अलग अलग सम्मेलन नहीं थे, अपितु यह एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संपन्न हुई थी, ये बिल्कुल ऑप्शन गलत है, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unclerical and revolutionary crime act 1919 को सामान्य बोलचाल में कहा जाता था। ऑप्शन ए है रॉयल एक्ट, बी ऑप्शन है पिट्स इंडिया एक्ट, सी है इंडियन आर्म्स एक्ट, या डी ऑप्शन है एल्बर्ट बिल। जो रॉयल एक्ट था ये वाला आया था 1919 में, इसे कहा जाता था रेवोल्यूशनरी क्राइम एक्ट, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। तो पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? ये आया था सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। और इंडियन आर्म्स एक्ट, ये भी डेट याद कर लेना, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में इंडियन आर्म्स एक्ट आया था। एल्बर्ट बिल ये आया था अठारह सौ तिरासी और अठारह सौ चौरासी के बीच में, राइट, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए रॉयल एक्ट।
तीसवां क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल से, बी ऑप्शन है बम्बई प्रेसिडेंसी से, सी ऑप्शन है तत्कालीन मध्य भारत से, या फिर पंजाब से। तो जो बी आर अंबेडकर जी संविधान सभा का निर्वाचन हुआ था उनका हुआ था पश्चिम बंगाल से। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर, क्योंकि वो उस समय वो बम्बई प्रेसिडेंसी थी ना, उसके वो प्रतिनिधि थे, परंतु उनका जो वेस्ट बंगाल से उनका जी जो उनकी सिलेक्शन हुई थी तो हुई थी ऑप्शन ए पश्चिमी बंगाल से। निम्नलिखित में से कौन दादा भाई नौरोजी के उत्सारण सिद्धांत ड्रेन थ्योरी में विश्वास नहीं करता था? ऑप्शन ए है बाल गंगाधर तिलक, बी ऑप्शन है सी आर दास, सी ऑप्शन है एम जी रानाडे, या डी ऑप्शन है सर सैयद अहमद खान। तो जो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी थी ये दी थी दादा भाई नौरोजी ने। ये तो एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो इन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी जिस बुक का नाम था, आपको ये बुक का नाम जरूर याद रख लेना चाहिए, poverty and un British rule in India. ठीक है, इस बुक में उन्होंने the drain wealth of theory के बारे में चर्चा की है। तो ये, ये तो हो गया दादा भाई नौरोजी के बारे में। उनके इस सिद्धांत को कौन विश्वास नहीं करता था? वो करते थे सर सैयद अहमद खान। यहाँ पर डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कथन और कारण से क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में ब्रिटेन की प्रभुता बनी रही, यह है कथन। और कारण कहता है स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल की नियुक्ति ब्रिटेन के प्रभुता संपन्न शासन ने की थी। तो दोस्तों ये तो क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी है, थोड़ा सा ध्यान से समझ के करेंगे तो आसान हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर जो कीवर्ड है ना उसको समझना चाहिए। ये स्वतंत्र भारत की बात कर रहे हैं, तो जब भारत स्वतंत्र स्वतंत्र ही हो गया था तो वहाँ पर ब्रिटेन की प्रभुता का तो मतलब ही नहीं था। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन ए जो कथन है ये गलत हो जाता है। ठीक है, तो स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल की नियुक्ति ब्रिटेन के प्रभुता संपन्न शासन ने की थी। ये तो अंतिम जब उन्होंने किया था तो ये ब्रिटेन ने ही किया था। यहाँ पर जो कारण है ये बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हो जाएगा ऑप्शन डी इसका सही, ए गलत है परंतु आर सही है। थर्टी थर्ड क्वेश्चन है, भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन एक है स्वराज पार्टी उन्नीस सौ चौंतीस में, बी ऑप्शन है कांग्रेस पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस में, सी ऑप्शन है मुस्लिम लीग उन्नीस सौ बतालीस में, या फिर डी ऑप्शन है सर्वदल सम्मेलन उन्नीस सौ छियालीस में। तो सबसे पहले इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए स्वराज पार्टी उन्नीस सौ चौंतीस में। इन्होंने इसका सर्वप्रथम जो इसका विचार वो प्रस्तुत किया था, राइट। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वराज पार्टी। तो स्वराज पार्टी की सबसे पहले उन्नीस सौ तेईस में स्थापना की थी। सबसे पहले उन्नीस सौ तेईस में मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने, इन्होंने इलाहाबाद में, राइट। यहाँ पर यह भी आप पॉइंट जरूर याद रख लेना। यहाँ पर है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। चौंतीसवां क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का।
आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन के आंसर ज़रूर बताना कि आपके कितने सही हुए हैं। सन 1922 के साराबंदी कोई कर नहीं अभियान का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन ए है भगत सिंह ने, बी ऑप्शन चितरंजन दास ने, सी ऑप्शन है राजगुरु ने, या डी है वल्लभ भाई पटेल जी ने। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी वल्लभ भाई पटेल जी ने। जो 1922 में साराबंदी अभियान जो चलाया गया था उसका जो लीड किया था वो किया था वल्लभ भाई पटेल जी ने। इसी साराबंदी अभियान के दौरान ही इनको एक उपाधि मिली गई थी सरदार की, ठीक है। ये गुजरात से संबंधित थे। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन इसका डी राइट आंसर। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। उसके लिए एक साथ में बेल आइकन की घंटी होती है उसको ज़रूर दबा दिया करो ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो इसी प्रकार हम मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं एग्जाम से पहले हम ज़रूर रिवाइज़ करेंगे। आप वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करो। Thank you so much by watching this video. Have a great day.